So hello everyone guys, Har Har Mahadev, Radhe Radhe. कैसे हो आप सभी लोग गाइस? आई होप आप सभी लोग अच्छे होकर अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगे। So good morning, good afternoon, good evening, good night. जब भी आप ये रीडिंग देख रहे हो गाइस, आपको नमस्कार। सो गाइस, यहाँ पे आज मैं आपके लिए टॉपिक जो लेके आई हूँ, वैसे तो आपने थंबनेल से देख ही लिया होगा, चेकआउट करके ही आपने क्लिक किया होगा, बट यस, आपका सुनहरा समय कब स्टार्ट होगा, आपका golden time आने वाले टाइम में कब स्टार्ट होगा। ओके, मीन्स होता है ना, कोई इंपॉर्टेंट टाइम होता है जब आपकी ज़िंदगी जिस टाइम से बदलना स्टार्ट हो जाती है, चाहे आपका career है, आपकी लाइफ है, आपकी शादी होने के बाद आपकी लाइफ चेंज हो गई, मतलब होता है ना चेंज ऑफ प्लेस हो गया, चाहे फाइनेंशियली आप बहुत एकदम से ग्रो कर गए, आप फेमस हो गए, आपको नेम फेम चाहिए था वो हो गए, आप गवर्नमेंट जॉब चाहते थे आपकी वो लग गई, वो टाइम कब आएगा। ओके, बाकी इसके ऊपर आप पर्सनल रीडिंग्स भी बुक करवा सकते हो, it's on you. Okay, anyways यहाँ पे गाइस फर्स्ट पाइल है परफेक्शन कार्ड। ओके, और अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ गाइस, आपको अपने birth date of birth choose करनी है। ओके, अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ इनमें से आती है तो आप फर्स्ट पाइल पिक कर लीजिएगा। सो सेकेंड पाइल है यहाँ पे अबंडेंस कार्ड, और अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ इनमें से आती है 1 6 18 4 22 14 16 12 10 24 26 8 28 20 31 और 30, तो आपके लिए सेकेंड पाइल थी। ओके, सो फर्स्ट पाइल की नहीं बोली मैं, फर्स्ट पाइल में जाके बोल दूंगी, है ना। सो स्टार्ट कर लेते हैं गाइज, जिन्होंने भी आ, कोई भी पाइल पिक की है। बाकी उससे पहले गाइज रीडिंग स्टार्ट करने से पहले अगर आप न्यू हो चैनल पे, लाइक करके रीडिंग को, चैनल को सब्सक्राइब करके and hit the bell icon guys. And also अगर आपको पर्सनल रीडिंग लेनी है तो ऑफ कोर्स आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो, इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टाइम स्टैम्प्स की जस्ट ऊपर, या फिर आप लोग ऊपर अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो। स्टार्ट कर लेते हैं आपकी रीडिंग को ज़्यादा टाइम ना लेते हुए। सो फर्स्ट पाइल, जिन्होंने भी परफेक्शन कार्ड को पिक किया है या फिर जिनकी भी date of birth 2 5 11 15 3 9 7 7 17 21 13 19 25 23 29 27, सो अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ इनमें से आती है तो आप अपने लिए फर्स्ट पाइल पिक कर लिए होगे, है ना। एंड यहाँ पे परफेक्शन कार्ड है गाइस, आपका golden time कब स्टार्ट होगा, कब होगा आपका ये समय शुरू। ओके, वैसे आज न्यू मून है, आई होप आपने कल न्यू मून की रीडिंग देखी होगी। अगर आपने नहीं चेकआउट की है so please checkout okay the new moon reading जो लियो में है, बहुत इंपॉर्टेंट रीडिंग है। सो ऑफ कोर्स ये फुल मंथ के लिए वो एक तरह से आपकी रीडिंग हो जाएगी, है ना, जब तक न्यू मून नहीं आएगा।
सो गाइज यहाँ पे perfection, so I think, I think guys आप परफेक्शन को ढूंढ रहे हो इस टाइम। मुझे ऐसा लग रहा है जब आप किसी सिचुएशन में परफेक्शन ढूंढना बंद कर दोगे तब आपका गोल्डन पीरियड स्टार्ट होगा। या फिर इसका मीनिंग ये भी हो सकता है कि जो लोग परफेक्शन चाहते हैं किसी एरिया में और उसके बाद गाइस, मतलब फॉर एग्जांपल आप मेकअप आर्टिस्ट हो, आपके अंदर परफेक्शन नहीं है, अभी आपने लर्न करना स्टार्ट किया है, है ना। एग्जाम्पल दे रही हूँ फॉर गर्ल्स और बॉयज़ बोथ ऑफ यू, मतलब आजकल जेंडर इक्वालिटी देखी जाती है ना, एरोप्लेन ही लाइक ए पायलट ही लगा लो, ठीक है, पायलट है लगा लो, जब तक उसको पायलट को एरोप्लेन को कैसे उड़ाना है, मतलब कैसे फ्लाइट लेनी है, ठीक है, उसको नहीं आएगा, टेक ऑफ कैसे करना है, तो जब तक वो परफेक्ट नहीं हो जाता है उस चीज, उस चीज़ में, तब तक गाइज वो काम नहीं हो पाएगा ना, तब तक आपका गोल्डन पीरियड स्टार्ट नहीं हो पाएगा। जब तक आप मेकअप आर्टिस्ट नहीं बन जाते, फुल मतलब हंड्रेड परसेंट परफेक्शन आपके अंदर नहीं आ जाती है, तब आपका, तब तक आपका golden time नहीं आएगा। मीन्स किसी भी सिचुएशन में आप खुद भी परफेक्शन ढूंढते होगे और यस आपकी किस्मत में भी है कि परफेक्शन ढूंढो, परफेक्ट हो जाओ उस चीज़ में, देन आफ्टर दैट उस वो चीज़ आपके लिए है, वो चीज़ आपको मिल जाएगी। ओके, सो ये चीज़ें यहाँ पे मुझे दिख रही हैं। ग्रेप्स की एनर्जीज बहुत सारी ग्रोथ दिखा रही हैं। सो यस, ये जो आपके लिए golden time है गाइज, ये लाइक होता है ना, कहते हैं कि पैसे पेड़ों पे नहीं उगते हैं, ऐसे कहा जाता है, बट यहाँ पे क्या कह रहे हैं वो, आपके हाथों में भी ग्रेप्स है, ग्रेप्स अबंडेंस का साइन होते हैं। ओके, एंड यहाँ बेल है, ठीक है, ग्रेप्स की, तो वो भी यहाँ पे लगे, लाइक पैसे आपके लिए पेड़ पे उगने लग जाएंगे, ऐसा मतलब आपको प्रतीत होना लग जाएगा। ओके, मतलब ऐसी एनर्जीज यहाँ पे आपके लिए आते हुए दिख रही हैं मुझे। सो, यहाँ से गाइस टैरो रीडिंग देख लेते हैं, टैरो आपको क्या बताना चाहता है इस टाइम पे, टैरो की तरफ से क्या मैसेज है। बाकी गाइस अगर आपको कोई भी क्रिस्टल बाय करना है, कोई भी पर्सनल रीडिंग के लिए क्वेश्चन पुट करना है आपके मतलब माइंड में, marriage, career, money, career, जो भी आपके इन लॉज कैसे होंगे, कुछ भी क्वेश्चन, आपके घर में कोई लड़ाई झगड़ा हो रहा है, कुछ सिचुएशन है जो आप चाहते हो अपने लिए, आप जानना चाहते हो, तो उसमें आप पर्सनल रीडिंग लेना चाहते हो तो ऑफकोर्स आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो। इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टाइम्स टाइम्स के जस्ट ऊपर, या फिर आप लोग ऊपर अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो। सो यार टैरो के थ्रू देख लेते हैं आपका golden time कब स्टार्ट होगा गाइज। ओके, आपका सुनहरा पीरियड कब स्टार्ट होगा आपके लिए। ये जनरल रीडिंग है, so keep an open mind. Okay, सो यहाँ टेन ऑफ स्वॉर्ड्स है, फाइव ऑफ स्वॉर्ड्स है, फाइव ऑफ कप्स की एनर्जीज हैं, नाइट ऑफ वॉन्ड्स है यहाँ पे, okay, and also eight of cups की एनर्जीज आपके लिए यहाँ पे दिख रही हैं आपको, sorry eight of pentacles, six of pentacles is here, okay. Bottom of deck यहाँ पे द मून कार्ड की एनर्जीज है, middle energies nine of pentacles, eight के बाद नाइन, ओके। सो यहाँ आपको दिख रहा है सबसे पहले तो गाइस फाइव फाइव की एनर्जीज है। चेंज इज देयर, चेंज बहुत ज़रूरी है। जब तक आपकी लाइफ में चेंज नहीं आएगा तब तक आपका गोल्डन पीरियड नहीं स्टार्ट होगा। ये चेंज चाहे चेंज ऑफ प्लेस हो सकता है, चेंज ऑफ your destiny हो सकता है, या फिर change of something like your perception, okay, like आपको अपने सोच को चेंज करना है। लाइक फॉर एग्जांपल आप चाहते हो कि मेरा गोल्डन पीरियड आए और मैं लाइक गोल्डन पीरियड में आपको क्या चाहिए, गवर्नमेंट जॉब, ओके। कुछ लोग हैं जो ज़िद्दी हैं कि हाँ भाई एज बढ़ गई है, तीस तीस पैंतीस पैंतीस साल के लोग हो चुके हैं, चालीस चालीस साल के, बट उनको क्या चाहिए, गवर्नमेंट जॉब, ओके। और गवर्नमेंट जॉब इतनी तो है नहीं कि सारा इंडिया ही गवर्नमेंट जॉब में चला जाए, यस और नो। हाँ जाते हैं लोग जो अपना पूरा हंड्रेड परसेंट देते हैं, हाँ स्टडी में भी फिर हंड्रेड परसेंट देना बहुत ज़रूरी होता है, है ना। और आप चाहते हो कि आपको गवर्नमेंट जॉब ही चाहिए, बट हर कोई गवर्नमेंट जॉब के लिए नहीं बना होता है, ओके। एनीवेज यहाँ पे बस मैं आपको यही एग्जांपल देना चाहती हूँ कि हाँ, बट आपका गोल्डन पीरियड कब स्टार्ट होगा, जब आप उस ज़िद को छोड़ के अपने लिए चाहे बिजनेस स्टार्ट कर लो, चाहे कोई प्राइवेट एमएनसीज वगैरह में अच्छे पैकेज पे लग जाओ, उसके बाद आपका गोल्डन पीरियड स्टार्ट होगा। मतलब ये एग्जाम्पल है जस्ट, ठीक है। या आप किसी चीज़ में बहुत ज़्यादा ज़िद पकड़ के बैठे हो कि मुझे यही चाहिए, बट आपके लिए क्या है कि उस चीज़ को छोड़ के ना कोई और चीज़ में एकदम से इन्वेस्ट करो। आप उस चीज़ में जब इन्वेस्ट करोगे उसके बाद आपका गोल्डन पीरियड स्टार्ट होगा, ठीक है। ऐसा कुछ चीज़ यहाँ पे दिख रही है। हार्ड वर्क करते रहो गाइज, हार्ड वर्क की एनर्जीज यहाँ पे इंपॉर्टेंट हैं। कहीं ना कहीं अड़चने भी आएंगे इस गोल्डन पीरियड स्टार्ट होने से पहले, बहुत सारी अड़चने भी आपको देखने को मिल सकती हैं। आपको लगेगा सब कुछ एंड हो गया है, बट हाँ फाइव से टेन की तरफ जा रहे हो आप, मतलब चेंज इज देयर, मतलब आप चेंज करने के लिए राज़ी हो जाओगे, ठीक है। चाहे आफ्टर सम टाइम जो भी मर्जी, लड़ाई झगड़ों के बाद ही, बट हाँ आप कर लोगे चेंज, वो एक्सपेक्ट एक्सेप्ट, ठीक है। एंड ये सिक्स ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी शो करते हैं कहीं ना कहीं आप अपनी लाइफ में इक्वल गिव एंड टेक चाहते हो, इक्वल गिव एंड टेक की एनर्जीज यहाँ पे हैं, ओके। यहाँ पे आपके लिए ये भी एनर्जीज हैं नाइट ऑफ वॉन्ड से कि आपकी तरफ आपकी शादी के बाद भी ये हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे रिलेशनशिप तो अच्छा चल रहा है बट फैमिली वाले नहीं मान रहे हैं। जब फैमिली वाले मान गए, जब शादी होगी, ये घोड़े पे सवार आपका पार्टनर आके आपकी तरफ, उसके बाद आपका गोल्डन पीरियड स्टार्ट हो जाएगा, ओके।
सो, यहाँ पे गाइज ये सब चीज़ें मुझे दिख रही हैं। एंड यस, इसके बाद सीधे आपके लिए क्या क्या एनर्जीज आ रही हैं। Wow wow, love life awesome हो जाएगी, फाइनेंशियली बहुत ऑसम, मतलब आप एनर्जीज में पहुँच जाओगे, बहुत ग्रो करोगे। मून, कहीं ना कहीं आपको ये सब चीज़ें मतलब होता है ना कि आपसे आपसे अभी हिडन है ये सब चीज़ें, जस्ट मैं आपको बता रही हूँ। जिनके साथ ये मैच हो रही है गाइज, उनके लिए ही ये मैसेजेस हैं, है ना, कुछ ना कुछ आपसे मैच हुआ होगा। सो, बाकी ये जनरल रीडिंग है, ठीक है। एंड ऑल्सो कुछ चीज़ें आपसे हिडन हैं, ओके, आपसे आपके लिए पहले बाहर आएंगे, उसके बाद ही आपका गोल्डन पीरियड स्टार्ट होगा। सो, यहाँ से क्या एनर्जीज आ रही हैं आपके लिए? वाओ, सीधे स्पिरिचुअल यूनियन आपको देखने को मिलने वाली है इस golden time में। जब आप या फिर जब आप अपने पार्टनर के साथ यूनियन में आओगे तभी आपके लिए ये जैसे कह सकते हैं golden time स्टार्ट होगा, ओके। आपके लिए रिकॉग्निशन एंड रिवॉर्ड्स भी आपको देखने को मिलने वाले हैं, बहुत ज़्यादा रिवॉर्ड्स आपको देखने को मिलने वाले हैं यहाँ पे आपके लिए। यहाँ पे इस golden time में, गोल्डन पीरियड में विजडम भी बहुत देखने को मिलने वाले हैं, आप बहुत नॉलेजेबल भी बनने वाले हो, नॉलेज गेन करोगे इस पीरियड में आप, ठीक है। Knowledge is coming towards you and आपके सामने बहुत सारे लेसन्स आएंगे जो आपको लर्न करने पड़ेंगे उस टाइम, ठीक है, आपके लिए है एंड आपको करना पड़ेगा, तभी आपका golden time, मतलब golden time के अंदर ही ये सब चीज़ें आपको देखने को मिलने वाली हैं। या पहले आपको नॉलेज गेन करनी पड़ेगी, लोगों की हेल्प करनी पड़ेगी, देन आपका golden time स्टार्ट होगा। ये सब चीज़ें कोई भी किसी से भी पॉइंट मैच हो सकता है, ओके। ऐसा नहीं है कि सारी की सारी रीडिंग आपसे मैच हो जाएगी, okay. Material and spiritual prosperity, so yes, आपको ये golden time में मटेरियली भी आपको प्रॉस्पेरिटी फील होगी एंड यस आपके लिए स्पिरिचुअल प्रॉस्पेरिटी भी इस पीरियड के अंदर अंदर है। डिसरप्शन कहीं ना कहीं टावर मोमेंट, ओके, मुझे ऐसा लग रहा है कहीं ना कहीं टावर मोमेंट आपको फील हो सकती है, या आपको कहा जा रहा है कि डोंट वरी, ये जो डिसरप्शन है अनएक्सपेक्टेडली आपका गोल्डन पीरियड स्टार्ट हो सकता है, ऐसा भी इसका मीनिंग हो सकता है। एकदम से आपका गोल्डन पीरियड स्टार्ट हो गया, आपको पता भी नहीं था कि हाँ आगे नेक्स्ट आने वाला समय मेरा गोल्डन पीरियड है एंड अब से मैं हैप्पी रहूँगी या रहूँगा, बट हाँ वो आपके लिए अनएक्सपेक्टेडली आपके लिए सरप्राइज हो सकता है यूनिवर्स की तरफ से, okay. And obstacles and challenges बहुत सारे आएंगे स्टार्टिंग में, लाइक गोल्डन पीरियड स्टार्ट होने से पहले बहुत सारे चैलेंजेस आपको फेस करने पड़ सकते हैं। यहाँ पे गाइज आपके लिए फाइव नंबर है और यहाँ पे भी फाइव नंबर है, सी दिस फाइव फाइव नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। Six number, three number, two number, sixteen या फिर सेवन नंबर भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है।
सो यहाँ से क्या एनर्जीज है? डिस्कवरी। कहीं ना कहीं आप इस गोल्डन पीरियड में बहुत कुछ डिस्कवर भी करोगे, या फिर गोल्डन पीरियड जब स्टार्ट होगा तब आप कुछ डिस्कवर कर रहे होगे, ठीक है। And yes, rejection, okay, expansion, ठीक है जी, प्रेयर, ठीक है, okay okay, I can understand now, okay, creation, oh my god, wow, discovery and creation. Starting में डिस्कवरी कार्ड है एंड लास्ट में आया क्रिएशन, सेम कार्ड्स हैं एक तरह से, ओके। एक्सेप्टेंस की एनर्जीज है, ओके ओके, ठीक है जी। सो, यहाँ आपके लिए क्या एनर्जीज है गाइस? मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको रिजेक्ट किया जाएगा, बहुत सारे लोग आपके अगेंस्ट खड़े हो जाएंगे, बहुत सारे, अ, लोग आपको रिजेक्ट करने के लिए खड़े होंगे कि yes you are not like pass okay in this field, या फिर इस चीज़ में आप पास नहीं हो, लाइक आप आर्टिस्ट हो, ठीक है, आपको आर्टिस्ट मतलब आर्टिस्टिक चीज़ें करना पसंद है, आप पेंटिंग्स करना पसंद है फॉर एग्जांपल, ओके, आप किसी व्यू की पेंटिंग की दूसरे लोग वैसे ही बनाते हैं तो वो पास हो जाते हैं, बट आपको उन्होंने रिजेक्ट कर दिया है। तो आपको क्या हुआ, आप चाहते हो कि आपकी लाइफ में एक्सपेंशन, आपने उस चीज़ को एक्सेप्ट करके फिर से कुछ न्यू क्रिएट करना चाहा और इस बार आपने प्रेयर्स की यूनिवर्स से कि यस मेरी ये सब चीज़ें, अ, मेरी पास की जाएं यूनिवर्स, ठीक है, मेरे को भी, अ, फेमस होना है, मेरे को भी ये चीज़ें चाहिए, ठीक है, अपनी लाइफ में फ्यूचर में। तो यहाँ क्या होगा, यूनिवर्स की लाइक होता है ना आशीर्वाद से, ब्लेसिंग से आप ऐसा कुछ, अ, क्रिएट कर दोगे कि वो कुछ ना कुछ डिस्कवरी के रिलेटेड होगा, या आप इतना ज़्यादा चीज़ों में चले जाओगे कि यस आप बहुत, मतलब होता है ना, बहुत एक्सपेंसिव पेंटिंग क्रिएट कर दोगे, मतलब ऐसा कुछ बड़ा आपके जो थॉट्स है कुछ ऐसा क्रिएट करके दिखा देंगे आपको कि वो लोग सोच भी नहीं सकेंगे आपके आसपास वाले कि ये भी हो सकता है। ओके, सो ये सब चीज़ें मुझे यहाँ पे दिख रही हैं एंड क्रिएशन दिख रही है, कुछ न्यू क्रिएट आप लोग कर दोगे, ठीक है। सो ये चीज़ें मुझे यहाँ पे दिख रही है, बट हाँ एक्सेप्टेंस इज इंपॉर्टेंट। अगर आपको रिजेक्ट किया जाता है एक्सेप्ट कर लीजिएगा उस चीज़ को, ठीक है। बाकी गाइज रीडिंग को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ओके। एंड यहाँ पे गाइडेंस देख लेते हैं आपके लिए क्या है। गोल्डन पीरियड स्टार्ट होने से पहले आपको क्या गाइडेंस दी जा रही है यहाँ पे, एंड इसके बाद आपकी रीडिंग को मैं समाप्त करूँगी, ख़त्म करूँगी, ठीक है। So yes, cosmic pearl, expense, expand your psychic gift, okay. आपको साइकिक गिफ्ट्स मिल-, मिले हुए हैं, उनको एक्सपैंड करने की कोशिश करिए, वो आपकी बहुत हेल्प करेंगे कुछ न्यू क्रिएट करने में, okay. Open the gate to the angelic realm, and yes आपको कहा जा रहा है अगर आप साइकिक गिफ्ट्स को अपने एक्सपैंड करते हो वो हेल्प करेंगे एंजलिक रियलम का गेट ओपन करने में, ठीक है। And yes cosmic sapphire, okay, So act with honour and integrity, speak your truth. So सच बोलो, ठीक है, सच का साथ दो, ऑनर के साथ एक्ट करो एंड इंटीग्रिटी, ईमानदारी बरतो हर चीज़ में, आपको यही कहा जा रहा है। एंड वननेस की एनर्जीज आपके लिए यहाँ पे आई हैं। Look for the common humanity, common humanity में बिलीव रखो guys, okay. Invoke Lemurian light, so Lemurian light को इन्वोक करने की कोशिश करो, ठीक है। 33 number, 34 number, 6 number, 7 number, 42 number, 38 number, 11, uh, 6 number, 6 6 number आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है, 5 5 नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है, या ट्रिपल फाइव या ट्रिपल सिक्स आपके लिए इंपॉर्टेंट नंबर्स हो सकते हैं, ओके। सो यूनिकॉर्न पोर्टल आपके लिए ओपन हो रहा है, यहाँ पे आपके सोल मेट इंपॉर्टेंट होते हैं। यहाँ पे मैंने बोला ना आपको नेम फेम मिलने वाला है, सो यहाँ पे अर्थ की एनर्जीज आ चुकी हैं, okay. Focus your light, listen for a message. So आपको फोकस करने के लिए बोला जा रहा है हर एक चीज़ के ऊपर, अपनी रोशनी के ऊपर फोकस करो। आप कितनी रोशनी बखेर सकते हो, आप कितनी हैप्पीनेस, अ, एक्स-, अ, दे सकते हो लोगों को, आप कितना ज़्यादा हील कर सकते हो लोगों को, उस चीज़ को, अ, नोटिस करो एंड यस उस चीज़ के ऊपर फोकस करो and listen for a message. So आपको कोई ना कोई मैसेज देखने को मिल सकता है, चाहे वो यूनिवर्स की तरफ से आपके कानों में डाला जाए, आपके क्राउन चक्रा के थ्रू डाला जाए, या फिर किसी के, अ, बातों के थ्रू आपके दिमाग में डाला जाए, okay. Bottom of deck shower of blessing. So आपके लिए गाइस शावर मतलब आपको नहलाया जाएगा ब्लेसिंग्स के साथ, मतलब वो मैं मजाक में बोल रही हूँ, ठीक है, मतलब आपके ऊपर बहुत सारी ब्लेसिंग्स की बरसात होने वाली है। Open yourself to receive guys, अपने आप को ओपन रखो रिसीव करने के लिए कि यस ये मेरे लिए हैं, ये ब्लेसिंग्स मुझे भेजी जा रही हैं, okay. And pay it forward. अगर आपको लगता है कि यस आपसे भी ज़्यादा डिजर्विंग कोई और है, आपको ये गिफ्ट जो मिले हैं उसके लिए, तो आप उनको आगे फॉरवर्ड कर दो, आप उनको बांटो चीज़ें। लाइक आपके पास टीचिंग की मतलब अच्छी एबिलिटी, आप उसको लोगों को टीच करो, आप उस चीज़ को बांटो, ठीक है। आपके पास आर्टिस्टिक क्वालिटीज़, आपके पास डांसिंग की क्वालिटी है, डांस करने की क्वालिटी, आप उसको भी सोल्ड करो, आप उसको बांटो लोगों में, ठीक है। सो आपको अगर भगवान ने कुछ दिया है उसको बांटो। यहाँ पे ये मैसेज है आपके लिए। And yes enter the magic guys, ये एंटर करने का टाइम है, जब आपका golden time आएगा आप एंटर करोगे मैजिक के अंदर, ठीक है। And 6 number again is here, 666 most important number, triple six is most important in your golden time. 6 number वैसे भी वीनस का माना जाता है न्यूमरोलॉजी में, ओके। एंड और ऑल्सो अगर हम देखें तो 6 नंबर मरकरी का माना जाता है। आजकल के टाइम में मरकरी बहुत इंपॉर्टेंट है, बोलना बहुत इंपॉर्टेंट है अगर आपको पैसा कमाना है। अगर आपका कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत अच्छे हैं तो आप 100% पैसा कमा सकते हो जैसे भी मर्जी, okay. So live in the now, seize the moment. So seize करिए मोमेंट को and live in the now.
जो प्रेजेंट है उसमें जीना स्टार्ट करो। प्रेजेंट की एनर्जीज में जियोगे तो यस आप पॉजिटिव एनर्जीज अपनी तरफ अट्रैक्ट कर पाओगे एंड लोगों को बहुत कुछ लर्न करवाने में हेल्प करोगे। ओके, सो अभी के लिए इतना ही guys. Har Har Mahadev, Radhe Radhe and I hope आपका golden time बहुत जल्द आए, शायद पाँच महीने छः महीने में आ जाए या फिर पाँच हफ्ते छः हफ्तों में आपके लिए आ जाए। So anyways, Har Har Mahadev, Radhe Radhe, God bless everyone.
So hello everyone guys, Har Har Mahadev, Radhe Radhe.
Bye guys.
कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग अच्छे होकर अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगे। सो सेकेंड पाइल जिन्होंने भी पिक की थी मींस अबंडेंस कार्ड को पिक किया है, या फिर आपकी डेट ऑफ बर्थ इनमें से आती है 1 6 18 4 22 14 16 12 10 24 26 28 8 20 31 और 30। ओके, तो आपके लिए सेकेंड पाइल थी। तो यहाँ पे गाइज या फिर आपने अबंडेंस कार्ड को पिक किया होगा, है ना। सो देख लेते हैं आपके लिए क्या एनर्जीज आ रही हैं, आप लोग क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो, कौन सा कब आपका golden time स्टार्ट होगा, आपका सुनहरा समय। ओके, सो गोल्डन पीरियड आपका कब स्टार्ट होगा। सो यहाँ पे गाइस सबसे पहले तो अबंडेंस कार्ड आपके लिए आया है। ये शो करता है कहीं ना कहीं आपकी ज़िंदगी में golden time जब आएगा बहुत सारा पैसा आपको देखने को मिलने वाला है, आप बहुत अबंडेंट होने वाले हो। ओके, सो यस, uh, आपको मतलब राइट पाथ मिल जाने वाला है जिसके थ्रू आप अर्न कर पाओ, ठीक है। लाइक अभी आप चाहे इधर उधर घूम रहे हो, ठीक है, आपको पता नहीं है, अगर आप राइट पाथ पे हो तो बहुत अच्छी बात है। जो लोग राइट पाथ पे नहीं है, सो जो लोग राइट पाथ पे नहीं है गाइज, उनके लिए यहाँ पे है कि हाँ, अ, उनको राइट पाथ मिल जाएगा जब आपका सुनहरा समय आएगा, आपका golden time आएगा। ओके, सो यहाँ पे जैसे ये इंसान है पहले भटक रहा है, कोई इंसान है भटक रहा है बट उसके अंदर गलत आदतें हैं, ठीक है, सो वो ये पैसा गवा चुका है, उसको ये रास्ता इजीली नहीं मिलेगा। अब ये गर्ल है, इसका घर है पीछे, आराम से अपने लिए ढूंढ रही है कुछ, ये तो वैसे ही कुछ ढूंढ रही है ना, अंदर इसको खजाना मिल गया, ठीक है। सो अनएक्सपेक्टेडली भी कुछ चीज़ें आपको देखने को मिलने वाली हैं आने वाले समय में, फ्यूचर में, गोल्डन समय में अपने। ओके, सो यहाँ money is coming towards you, money is there. Okay, so यहाँ से गाइस देख लेते हैं टैरो के थ्रू क्या एनर्जीज आ रही हैं। आपका जब golden time स्टार्ट होगा तो आपको क्या-क्या देखने को मिलने वाला है और कब आपका ये टाइम स्टार्ट होगा। सो ये सब चीज़ें हम देखेंगे। ओके, सो अलग-अलग डेक से देखेंगे। सो यहाँ सबसे पहले तो टैरो के थ्रू, अ, अच्छे से मैं बता देती हूँ आपको। ओके, बाकी गाइस पर्सनल रीडिंग लेनी है तो ऑफ कोर्स आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो। इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में ही है, टाइम स्टैम्प्स के जस्ट ऊपर, या फिर आप लोग ऊपर अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो, ठीक है।
यहाँ पे सबसे पहले तो हैंगमैन की एनर्जीज हैं, द हाई प्रीस्टेस की एनर्जीज हैं, okay, the seven of pentacles card की एनर्जीज आई हैं, the moon is here, okay great, the king of swords, okay, and last card is knight of swords card की एनर्जीज हैं यहाँ पे। Bottom of deck page of swords है, मिडिल एनर्जीज यहाँ पे हैं the devil card, okay. So यहाँ पे आपके लिए क्या एनर्जीज आ रही हैं गाइस? आपके लिए सबसे पहले तो पाइसेस साइन इंपॉर्टेंट हो सकता है, मीन्स मीन राशि, कैप्रिकॉन साइन मकर राशि, एरीज, कैंसर या फिर, अ, पाइसेस साइन मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पे राशि दिख रही है, Gemini, Libra, Aquarius, okay. Taurus, Virgo, Capricorn भी कुछ कुछ राशि यहाँ पे है, बट हाँ Gemini, Libra, Aquarius, Capricorn, Pisces, Cancer and also Aries, ये राशियाँ आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती हैं। सो, यहाँ पे सबसे पहले तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आपकी लाइफ में ग्रोथ देखने को मिलने वाली है, वो भी बहुत ज़्यादा ग्रोथ आपको golden time पीरियड में अपने, ओके, because यहाँ पे पेज भी है, यहाँ पे इसी एलिमेंट का नाइट भी, इसी एलिमेंट का किंग भी बैठा है, ठीक है। So means sword, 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 आप ऐसे समझ सकते हो कि हाँ आप बहुत ज़्यादा मेंटली ग्रो करोगे। मेंटली कैसे पैसा अर्न करना है, मतलब अगर आपका दिमाग चलता है तो आप कहीं से भी पैसा बना सकते हो। अगर आपका दिमाग चलता है किसी भी उलझन से आप निकल सकते हो, किसी भी चैलेंजेस के थ्रू आप गुजर सकते हो, ठीक है। बहुत ईजिली उनसे निकल सकते हो, बहुत सारी बातें निकलवा सकते हो किससे, मतलब कुछ भी आपको करना है, आपका माइंड यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ओके। आपको कोई बिजनेस चलाना है, कैसे चलाना है, वो आपका माइंड वहाँ पे यूज़ होगा, तो वो आपके माइंड के ही खेल होता है, ठीक है। सो यहाँ पे वो एनर्जीज हैं कि आप बहुत अच्छे से हर टाइम, मतलब सॉरी, हर काम आप कर पाओगे इस golden time में, ठीक है, अपने। और ये सुनहरा समय आपके लिए यहाँ पे, अ, कहीं ना कहीं आप अगर फाइनेंशियल इश्यूज फेस कर रहे हो उस टाइम, तो वो आपके फाइनेंशियल इश्यूज ख़त्म कर देगा। आप अगर ओवर थिंकिंग करते हो तो उस ओवर थिंकिंग को ख़त्म करने में आपकी हेल्प करेगा ये जो आपके लिए सुनहरा समय आएगा, ठीक है। अगर आप हैंग्ड हो, हैंग्ड हो, हैंग मैन की एनर्जीज में हो, मतलब आपको स्ट्रक फील कर रहे हो किस सिचुएशन में, आपको नहीं पता है आपको क्या करना है, तो यहाँ आपके लिए दिख रहा है कि हाँ आपकी नॉलेज यहाँ पे अवेकनिंग चल रही है, अवेकनिंग प्रोसेस चल रहा है यहाँ पे आपका, okay. So that's the reason यहाँ आपके लिए एनर्जीज आई हैं। आपके यहाँ पे इंट्यूशन बहुत हाई होगी इस, अ, कौन से टाइम में, golden time पीरियड में, ओके। आपका जो भी golden time स्टार्ट होगा या फिर उस टाइम के बीच में आपकी इंट्यूशन बहुत हाई रहेगी।
यहाँ पे मून कार्ड भी वही शो कर रहा है कि आपके थॉट्स में स्टेबिलिटी होगी, ओके, आप बहुत ज़्यादा स्टेबल रहने वाले हो। एंड ऑल्सो यहाँ पे आप जस्टिस लवर बनते हुए दिख रहे हो इस टाइम पीरियड में, ठीक है। आपको जस्टिस मिलेगा भी और आपको जस्टिस, अ, पसंद भी, मतलब आप जस्टिस मिलेगा, जस्टिस लवर बन रहे हो और ऑल्सो आप चाहोगे कि सबके साथ जस्टिस हो और आप उन सब चीज़ों के ऊपर काम करना स्टार्ट कर दोगे, ठीक है। कैप्रिकॉन, कहीं ना कहीं नेगेटिव थॉट्स आपके माइंड में आ सकते हैं, कहीं ना कहीं नेगेटिव चीज़ें आपके सामने आ सकती हैं। सेंशुअल एंड सेक्सुअल पावर्स आपके इस golden time में आपकी, अ, बढ़ सकती हैं, ठीक है। इन, इसके बारे में यहाँ पे मैं बोल रही हूँ कि एंड ऑल्सो यहाँ पे डेविल ये भी शो करता है कि नेगेटिव थॉट्स रिश्ते में कहीं ना कहीं जैसे ज़्यादा पॉजिटिवनेस होना, ठीक है, किसी चीज़ को बांध के रखना चाहना, ठीक है, सो वो यहाँ पे एनर्जीज दिख रही हैं। सो यहाँ आपको कहा जा रहा है उन सब चीज़ों से बाहर निकलना होगा, या फिर इस golden time में, golden time पीरियड में अगर आप बहुत ज़्यादा ऑब्सेशन दिखा रहे हो तो ऑफ कोर्स ये सब चीज़ें आपको देखने को मिल सकती हैं। रिलेशनशिप इश्यूज कहीं ना कहीं यहाँ पे अगर हैं तो अगर आप ऑब्सेस्ड हो अपने पार्टनर को लेके, बहुत ज़्यादा पॉजिटिव नेचर है आपका, सो वो यहाँ पे सुधार लीजिए, नहीं तो ये golden time आपको सिखा देगा कि कैसे, अ, किसी को संभाला जाता है, क्यों यहाँ पे पॉजिटिवनेस नहीं शो करना होता है, मतलब ज़्यादा नहीं करना है, ठीक है, क्योंकि वो नेगेटिव चीज, नेगेटिव साइड पे चला जाएगा। सो यहाँ से क्या एनर्जीज आ रही हैं आपके लिए? सो यहाँ आपके लिए गाइज ये एनर्जीज निकल कर आई हैं। सबसे पहले तो विजडम कार्ड, मैंने जैसे बोला ही है गाइज, आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं बहुत नॉलेज गेन करने वाले हो, नॉलेजेबल, आपका माइंडसेट बहुत चेंज हो जाएगा इस golden time पीरियड में आपका। एंड money तो मैंने बोला ही है, पैसा बहुत आएगा आपकी तरफ, ठीक है, पैसा अबंडेंस की एनर्जीज की कोई कमी नहीं होगी। Money इश्यूज अगर हैं तो ऑफ कोर्स पेशेंस रखिए, don't worry, golden time period में सब कुछ इश्यूज ख़त्म हो जाएंगे फाइनेंशियली अगर कोई भी है अभी। प्रॉस्पेरिटी बिगिंस की एनर्जीज हैं, ओके। आप कोई बिजनेस स्टार्ट कर सकते हो अगर आपकी marriage हो चुकी है अपने पार्टनर के साथ मिलकर, एंड पॉजिटिव मूवमेंट फॉरवर्ड की एनर्जीज है, कहीं ना कहीं आगे बढ़ रहे हो, एक जगह से दूसरी जगह पे बढ़ रहे हो, ठीक है। पॉजिटिव, अ, मूवमेंट यहाँ पे आपके लिए दिख रही है, ठीक है, एक जगह से दूसरी जगह जाना, कहीं ट्रैवल कर सकते हो या फिर लॉन्ग डिस्टेंस, या फिर कहीं पे आप सेटल डाउन हो सकते हो, फॉरेन में जाकर पीआर ले सकते हो, या फिर कहीं आप अपनी स्टेट में ही जा सकते हो, अलग स्टेट में जाके रह सकते हो, ठीक है, किसी न किसी वजह से।
या कोई बिजनेस स्टार्ट करो तो that's the reason also. Okay, तो फर्टिलिटी है यहाँ पे, ये golden time पीरियड में ही आपको प्रेगनेंसी भी देखने को मिलने वाली है। आपका सुनहरा समय जब होगा तो उसमें आपको प्रेगनेंसी भी देखने को मिलने वाली है। फर्टिलिटी न्यू आइडियाज़ को शो करती हैं, न्यू आइडियाज़ को जन्म देना, न्यू बिजनेस को जन्म देना, तो वो भी यहाँ पे दिख रहा है और उसमें आपको ग्रोथ देखने को मिलने वाली है। एंड एस ऑफ कप्स और एस ऑफ पेंटिकल, दो एसेस तो यहाँ पे आपको दिख गए हैं। सो दोनों ही एसेस न्यू बिगनिंग्स को भी शो करते हैं and also new love life भी आपकी इस golden time पीरियड में ही स्टार्ट होगी, या फिर आपकी लव लाइफ में न्यू एनर्जीज आएंगी यहाँ पे। Okay, bottom of deck authority card की एनर्जीज है। कहीं ना कहीं गाइस आपकी लाइफ में कोई ऐसे पार्टनर आएंगे जो बहुत अथॉरिटेटिव पर्सनैलिटी वाले होंगे, या आप इस golden time पीरियड में खुद एक एम्परर की एनर्जीज में आओगे। इगोइस्टिक माहौल आपका थोड़ा बन सकता है, ईगो थोड़ी हाई हो सकती है आपकी, यहाँ पे इंट्यूशन बहुत हाई हो सकता है, आपका ऑरा बहुत स्ट्रांग हो सकता है यहाँ पे, एंड ऑल्सो पावरफुल पर्सनैलिटी बनते हुए दिख रहे हो आप इस ओके, इस golden time पीरियड में। सो, यहाँ आपके लिए वन नंबर मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इलेवन नंबर आपको बहुत दिख सकता है, four number, three number, five number, eight number, thirteen number. And change is there guys, change आपकी ज़िंदगी में आएगा और आपको वो चेंज के थ्रू ही गुजरना होगा, ठीक है। परफेक्शन, परफेक्शन की एनर्जीज यहाँ पे आई हैं। अबंडेंस तो है ही, ग्रेप्स अबंडेंस को शो करता है। एंड यस, आप परफेक्शनिस्ट बनना चाहते हो हर एक चीज़ में, सो डेफिनेटली वो भी आप बनते हुए दिख रहे हो इस golden time पीरियड में। बिटर स्वीट, कहीं ना कहीं कड़वा, या फिर आपको कहा जा रहा है थोड़ा सा इस golden time पीरियड में, या तो आप अगर हो ऐसे, आप किसी के पीछे पड़ रहे हो कि मुझे एक्सेप्ट करो, मुझे एक्सेप्ट करो, no, don't do this guys. जिसने आपको एक्सेप्ट करना है वो खुद ही एक्सेप्ट कर लेगा, ओके। और जिसको नहीं करना है आप चाहे उसके uh, पीछे जितना मर्जी पड़ लो, वो नहीं करेगा। सो, यहाँ पे आपके लिए मिस्टिसिज्म, मैंने बोला आपकी इंट्यूशन बहुत हाई होने वाली है, ओके। इस golden time पीरियड में आपकी, आप बहुत इंट्यूटिव होते हुए दिख रहे हो गाइस, ओके। सो गॉसिप, कहीं ना कहीं बातचीत करना, बातचीत करना सीखिए गाइज। यहाँ आपको बातचीत करने का ढंग पता लगेगा, कैसे किसी से बात करनी है, कैसे आपके कम्युनिकेशन स्किल्स को कैसे यूज़ करना है, कहाँ यूज़ करना है आपको, ठीक है। सो गॉसिपिंग के दौरान आप या तो आप बहुत कुछ सीखते हुए दिख रहे हो लोगों से बातचीत करके ही। कहते हैं ना लोगों से सीखो, है ना, मतलब जैसे कोई भी सिचुएशन है उससे कैसे निकलना है बाहर, वो लोगों से सीखना चाहिए। हर किसी को मतलब अपनी लाइफ में कुछ भी सीखना है तो ऑफकोर्स दूसरों से सीखो, वो कैसे हैंडल कर रहा है, तो उसको अपनी लाइफ में भी अपनाओ। वैसे भी ये बहुत अच्छी चीज़ है, लाइक आप, हम अपने पेरेंट्स, अपने पूर्वजों से बहुत कुछ सीखा है, है ना। सो यहाँ पे क्रिएशन, आप कुछ न्यू क्रिएट कर सकते हो, न्यू आइडिया को क्रिएट कर सकते हो, न्यू आइडिया आपके माइंड में आ सकता है। इम्पास, कहीं ना कहीं आपके सामने अ, दो रास्ते आ सकते हैं, उनमें से कैसे आपको पार होना है वो आपके सामने सिचुएशन आ सकती है, या फिर आपका बहुत अच्छे से हैंडल करते हुए दिख रहे हो इस golden time पीरियड में। मल्टीटास्कर बन सकते हो आप, ठीक है। एंड ऑल्सो कोई पर्सन आपकी लाइफ में आ सकता है जो आपकी हेल्प करेगा इस सिचुएशन से निकलने के लिए। एंड यहाँ से देख लेते हैं आपके लिए लास्ट में क्या गाइडेंस इस golden time पीरियड के लिए। ओके, Om Namah Shivay. सो एनलाइटमेंट की एनर्जीज है, कहीं ना कहीं 43 नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है। Look from the higher perspective. So highest perspective क्या है किसी चीज़ का, उससे देखने की कोशिश करिए चीज़ों को। See the divine in everyone. So सभी चीज़ों में डिवाइन देखने की कोशिश करिए, मतलब भगवान को ढूंढिए, ठीक है। सोल सेटिस्फेक्शन आपको देखने को मिलने वाली है गाइस, ओके, आने वाले समय में। ऑनर योर यूनिकनेस। सो अपनी यूनिकनेस, आपके अंदर क्या यूनिक है गाइस, उसके ऊपर फोकस करिए, ठीक है। Do what you feel good, okay, do what makes you feel good, okay. So वो करिए जो आपको अच्छा लग रहा है, जो आपको अच्छा फील करवा रहा है, जो आपको सेटिस्फाइंग फील करवा रहा है, वो करिए। चाहे वो घर का काम हो, चाहे खाना बनाना हो, चाहे बाहर घूमना हो, चाहे ट्रैवल करना हो, मतलब कुछ भी हो सकता है वो, चाहे पैसा कमाना ही क्यों ना हो, जो आपको सेटिस्फाई करता है, आपके सोल को सेटिस्फाई करता है, वो करना स्टार्ट कर दीजिए, ओके। इस golden time पीरियड में वो आप करोगे भी, आपकी इनलाइटमेंट होगी, आप सोल सेटिस्फाई करोगे अपनी, ठीक है। 43 number, 23 number, 26 number, 8 number, 5 number, 8, 35 number also important for you. So यहाँ पे वायलेंट फ्लेम की एनर्जी है, इन्वोक करने वाले हो गाइज आप कॉस्मिक डायमंड वायलेंट फ्लेम को, and also transmute all that is not love, and also divine potential guys, fulfil your destiny. So आपको कहा जा रहा है पूरी करिए अपनी डेस्टिनी को, फुलफिल कर लो, be all you can be. So वो करिए जो आप खुद हो, वो करिए जो आप चाहते हो, ठीक है। एंड बॉटम ऑफ डेक यहाँ पे है soul healing, align with your essence. 16 number is important for you. Align करिए अपने एसेंस को अपने साथ, सी योर ट्रू कलर्स। सो अपने सही आपके रंग खुद आपके सामने आने वाले हैं, आप हो क्या इन रियल, ठीक है। आप रियलिटी में क्या कर सकते हो, कितने कैपेबल हो अपने लिए या किसी के लिए, सो वो यहाँ पे आपके सामने रियलिटीज़ आते हुए दिख रही हैं, ठीक है। यहाँ पे न्यू मून की एनर्जी है, वैसे भी आज न्यू, कल न्यू मून है, ठीक है, सॉरी आज न्यू मून है फोर्थ ऑफ अगस्त को। सो यस, न्यू मून की एनर्जीज बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाली हैं आपकी लाइफ में। एंड यहाँ पे आप डिवाइन पोटेंशियल अपना जानते हुए दिख रहे हो, आप कितने ज़्यादा पोटेंशियल हो, मतलब आपके अंदर सॉरी कितना ज़्यादा पोटेंशियल है, आप कितने ज़्यादा स्ट्रेंथ आपके अंदर है, आपके अंदर कितनी ज़्यादा ताकत है। एनीवेज गाइस, अगर आपको रीडिंग पसंद आई हो so like this reading, subscribe to this channel, bell icon को दबा देना, ऑल पे सेट कर देना। अभी के लिए इतना ही। Har Har Mahadev, Radhe Radhe, God bless you everyone, bye guys.